प्रोडक्ट वाइस डेटा है, कस्टमर टाइप एक, सेल्स पर्सन का नाम है, और फिर जन्वरी फर्वरी वार चप्रल ये आगे तक डेटा चलता चला गया, दो तीन साल की सेल्स है इनकी, ठीक है जी, अलग अलग रीजन की, अब मुझे ये डेटा को क्या करना, डैशबोर् में सबसे पहली चीज जो होती है, हम कंट्रोल्स के थू याइँ, इसके एकसस कर पाएं, डैशबोर्ड को, जैसा कि इसमें देखेंगे, तो इसमें ये जो मेरा पास, यहाँ पिस चार्ट है, ये चार्ट मेरा इन फिल्टर्स पर बर्क करता है, अलग अलग फिल्टर्स पर यहां से मैं स्टार्टिंग मन्थ और एंड मन्थ यहां से चूज कर सकता हूँ region पर मेरा फिल्टर है तो इसे साथ से फिल्टर होता रहता है पर जब जहां भी मैं कंट्रोल प्रेस करता हूँ इसके लिए मैंने क्या करख का अपनी डेटा शीट में सब से नीचे कई सारे फॉर्मूले कि थूह ये वैल्यू लाया हूं पहले मैंने क्या कि कि है कि रोकाइब का डिए कि माने सेयल स्परसन वाय वास्त के प्रमूला लगा दिया और जन्वरी में एह एक सेयल स्परसन की कितनी है इस यहां पर तोटल लाया अब वो भी फिल्टर डेटा जैसे अगर मैं रीजन वाइस कर रहा हूं तो यह डेटा चेंज हो जाएगा यहाँ पर तीन फिल्टर चल में ही मेरे रीजन, प्रोडक्ट और कस्टमर अब यह डेटा क्या कर रहा है यहाँ पर यह जो डेटा आ रहा है मेरा समिस का एक फॉर्मूला लगा हुआ है यह डेंटिफाई कर रहा है कि जनवरी में इसकी कितनी सेल है इस फिल्टर के बेस पर जब रीजन इस तो स्टार का मतलब है स्टारा ओल स्टारे प्रोडक्ट दिखा है कस्टमर जो है वो प्लैन लगा सकते हैं जैसे काउंटिफ में अगर हम सिर्फ स्टार लगा दे ना काउंटिफ का फंक्शन है मैंने बताया था कि जब यह टेक्स्ट के लिए यूज करते हैं तो कोई भी रेंज में अगर मैंने रेंज दे दी और इसमें क्राइटीरिया मैंने खाली स्टार दे दिया तो यह सब कुछ देदेगा अच्छ यहां सारा पकड़ेगा मतलब इसके अंदर कुछ इसी तरह से यह सारा ही पकड़ता है क्राइटीरिया यहां नहीं पकड़ता है पर वैसे अब मैं क्या करता हूँ अपने इस डेटा पर यह चीज बनाता हूँ उपर वाली वह यह नीचे बना लेता हूँ अब यहां पर इससे कोई मतलब नहीं मुझे इन तीनों से इन तीनों पर मैं लगाँगा फिल्टर के लिए आगे मैं चूज कर लेता हूँ यहां लगा दूँगा फिल्टर यह कहीं भी लगा दूँगा अब sales person के नाम पहले तो मुझे unique list चाहिए होगी तो मैं क्या करूँगा unique list के लिए copy कीजिए और इसको कहीं भी लाके selection रहने दीजिए data में जाके remove duplicates कर दीजिए तो आपको एक unique list मिल जाएगी यह चार ही बनने हैं यह sales person में आगा है मैंने सीदे सीदे अब मुझे क्या करना है some ifs का formula लगाना है some ifs का formula लगाना है जिसमें some range मेरी जन्वरी में पूरी जन्वरी वाली मैंने चूज कर लिए ठीक है जी some range यह होगी और criteria range 1 कौन सी होगी नेम वाली तो नेम वाले मैंने चूज कर लिए और इसमें criteria जो रहेगा मेरा वो यह name का रहेगा तो पहला तो इससे बात बन गई लेगी ठीक है जी इसको क्या करता हूँ मैं क्योंकि इसको अब मैं formula ऐसा चाहरा हूँ ड्रैग करूँ ड्रैग करने पर मैं चाहरा हूँ कि column change हो तो यहां पर इसको column पर freezing हटा दूगा दूगा रोपे रहने दूगा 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 अब इसमें एक ही criteria अभी नाम का ही criteria है इसमें ना हाँ आभी नाम का ही है बस नाम का हम दीर दीर बढ़ाएंगे जो कि criteria clear भी होना चाहिए नहीं सकते है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो अभी हमने एक criteria ले लिए कि सबका total हमको लिखाया अभी यहां 75,000 something लिखा रहा है 75,000 दूग इसको चेक करते हैं 75,000 दूग ठीक है तो अभी यह क्या करेगा नाम के बेस पर ले रहा है पिलहाल अब दूसरी बात थी कि मैंने filter लगाने है कुछ filter के लिए क्या करूँगा मेरे को एक list चाहिए होगी list कैसी type हटा देता हूँ अब इसमें मैंने उसी process से unique करके values उठाई हूँ बस इसमें मैंने क्या किया है कि इनके उपर एक star को repeatability इसमें भी हटा दिया है हाँ इसमें भी हटा दिया सेम procedure से बस इसमें मैंने क्या किया है यह star लगा दिया है star का मतलब all होता है अब समझें इसको समझें यह all है अब इसमें अगर हम जैसे sales में sales में भी अगर हम star एक और add कर देंगे तो उसमें all का भी आ सकता है star में अगर criteria में मैं मालों अभी नाम लिख रहा हूँ criteria में मैं star अगर दालता हूँ तो क्या sub का नाम का addition आजाएगा वह सारा ही ले लेगा वह normal sum function बन जाएगा कोई criteria में all के लिए अब क्या है कि सबसे पहले अब ये region product और ये अब control जो मेरे हैं वो number पर work करते हैं जैसे इसमें जो होगा ये first position, second position, third position, fourth position, fifth position इसी तरह से work करेंगे यानि कोई भी number दूँ मैं यहां तो उसको इस list में इसे उठाके दे तो उसके लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा एक index का formula लगाना पड़ेगा खाली reference के लिए हाला कि इसकी जुरुरत नहीं पड़ेगी मुझे तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से changing होगी controls में हमारे इंडेक्स में मैंने एक array दे दिया और इसमें जो row number है वो यहां से ले लेगा ठीक है जिसे आप देख रहे हैं यहां first position पे आपका star ही आएगा यहां पे three लिखता हूँ तो यह हो जाता है हमारा product दूसरा select हो जाता है इंडेक्स क्या करता है 5 पे कुछ नहीं इंडेक्स सर क्या कर रहा है न जैसे आप इसमें देखेंगे तो पहली position पे selection में मेरे पहली position पे यह star है second position पे east है third पे north है fourth पे south है fifth पे west है तो इसके अंदर से जो भी number वहां से यहां लिखा होगा वो उस number की value यहां पे दिखा देगा तो पहले number पे क्या है star है अब हम product वाले पे आते हैं आप यहां वाले index पे देखेंगे तो selection यह है यहां क्या लिखा है three third row number one two three lightsaber लिखा हुआ है वह ही आ रहा है सुनाई नहीं दे रहा सुनाई नहीं दे रहा one two three four five तो जो number मैं यहां डालूँगा ना उसी number की value यहां दिखा देगा ठीक है जी अगर मैं यहां का index formula चेक करूँ तो index formula में पहला क्या होता है array होता है तो array मैंने यह ले लिया दूसरा होता है row number row number मैंने यहां से लिया कि इस row number की value रहा तो row number one कौन सी हो गई इस selection के अंदर जो star है ठीक है जी इसी तरह से अगला वाला गर हम देखते हैं यह वाला तो इसमें मेरा जो array है वो यह है और इसके अंदर जो row number है मैं यहां से ले रहा हूँ यह तो third number की value कौन सी lightsaber ठीक है index normally index है कोई हमने list पकड़ा दी उसमें से बोला कि पहले number की value दो दूसरे number की दो तीसरे number की दो तीसरे number की दो यह करता है ठीक है confusion है इसमें clarity है फिर indexing हम generally करते है किसली है इसका function क्या रहत अभी जो हम कर रहे है उसको पहले हमने इधर indexing में क्यों कर रहा हूं देखिए ज़र अब मुझे कुछ filter लगाने है अब जैसे समेफ का criteria तो मैंने यह से दे दिया name वाला ठीक है जी एक criteria मेरा होता है कि जो customer type है वो planet हो ठीक है जी तो समेफ में अगर मैं एक और criteria करता हूं कि जहाँ planet की से लोग वो दिखाए खाली अब देखिए मैं इसको connect कर रहा हूं इसको अब मैं आगे connect कर रहा हूं इसमें मैंने क्या दिया criteria range 2 criteria range 2 में मैंने यह दे दिया यह वाला planet वाला आपका सारा जवाल ठीक है जी यह दे दिया और criteria जो मैं चूज करूँगा यह planet प्रोड़क्ट वाला वो मैं प्रोड़क्ट चूज करूँगा यहां से ठीक है जी अभी यहां से हम क्या हम क्या हम क्या हम criteria चूज कर रहे है criteria चूज कर रहे है अब देखिए मैं इसको formula को drag करता हूं और अभी आपको इसका results पता पर जाए अब देखिए यह क्या कर रहा है submit के अंदर एक और criteria add हो चुका है जो कि है कि जो customer type है जो मैंने यहां select किया criteria range यह है customer type की यहां से customer type कौन सा criteria है वो यहां से उठा रहा है तो planet का दिखा रहा है यहां पर आप जैसे ही देख रहा है value अब मुझे चाहिए सब की value तो जैसे one choose करूँगा all आएगा और यह सारी की सारी value आगए या दो choose करूँगा तो enterprises वाले की value आगए ठीक है जी क्योंकि criteria यहां से उठ रहा है इसी तरह से इन से भी मैंने add करना है पूल मिलाकर filtering का process किया है क्यों किया है देखिए इसको short में और short में समझा देता हूं कि अगर मैं यहां पर list box लगा देता हूं combo box लगा दिया मैंने combo box यह combo box है इसके अंदर मैंने input range यहां से करवा दी यह product की cell link cell link मैंने यह वाला दे दिया अब क्या होगा इसके अंदर अभी इस मैंसे जो भी मैं choose करूंगा उसके हिसाब से मेरा data filter होना शुरू हो गया ठीक है sir सही है इसके मतलब है जब हम यह filter side में हमने filter create किये है तो अलग से उसमें इसको उपर वाले से connect करने के लिए उसमें add करने के लिए हम कर रहे है हमें न क्योंकि सारा काम जो भी dashboard का है वो data से related है charts को बस एक part है charts को जो आप data दोगे वही दिखाएगा अब मैं मान लीजे इस पर chart लगा देता हूं तो मेरे को वो data दिखाएगा जो मैं यहां से select करता हूं तो कि वो summits के through यहां से data change करता जा रहा है अजी अब ऐसे जैसा मैंने आपको दिखाया कि एक filter लगाया मैंने ऐसे तीन filter लगाने मैंने product wise और region wise तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे summits पे वो लगाना पड़ेगा एक और criteria अभी customer type के दिया मैंने अब यह मैं देता हूं product का product का यहां से product का दे दिया मैंने और criteria choose कर दिया यहां से fix करता जा रहा हूं मैं सब को region मैंने इधर से दे दिया region का criteria मैंने दे दिया और यह सारी values पर depend हो गई है in filters पर अब जैसे जैसे यहां पर criteria यह जो हम लिखाते हैं some maps यह generally इसमें जितने भी criteria ले सकता है इसका मतलब हमारे पास उतने variables है correct correct उसमें इतने variables हैं product type भी है उसमें company का नाम भी हो सकता है उसमें आदमी का नाम भी हो सकते है और पचास variable चाहिए पचास variable यह सकते है कि पहले हम at least एक sum if से एक criteria पहले fix कर ले बाद में जो बाकी variable से उनको filter करके इसके साब add करते जाए formula to formula वैसा करना चाहिए जहां पर आपको summarized value चाहिए तो वहां पर sum if averages वगएरा count if यूज कर सकते है जहां आपको summary चाहिए जैसे यह हो गई एक summary हो गई और जहां पर आपको सिर्फ value ही चाहिए जैसे दिल्ली का चार्ट दिखाना है परिदाबाद का चार्ट दिखाना है पुना का महरास्ता का value वही चाहिए तो वहां पर हमें क्या लगाएंगे अपना offset वाला function offset या index वाला अब देखिए यहां पर हमें same value चाहिए थी तो हमने यहां पर कौन सा लगाया index का और offset वगएरा से यह क्यों लगाते हैं क्यों कि यह number पर काम करते हैं सारा खेल इतना ही है अब एक और चीज़ देखते हैं मैंने इस ट्रैश्पोर्ट में यहां पर अभी मैंने जो वर्किंग कराई वो इनके लिए कराई एक तो प्रोड़क्ट वाला जो था all glue gun यह सब यह इसके लिए था customer वाला filter यहां पर और region वाला filter यहां पर ठीक है यह रिजन वाला कहां यह रिजन वाला ठीक है ठीक है अभी मैंने इसके लिए करवाया अब बात करते हैं इसकी start month और end month का क्योंकि अब इस अभी जो आप दिखा रहे हैं इसर एक मिनट जो यह product customer और region उसमें आप end number of combinations ले सकते हैं कोई वो नहीं है कितने भी ले सकते हैं इसकी combination जो है अगर हम देखे तो 3 into 3 into 3 9 into 4 यह आपका ओज़ेगा 3224 combination हम इसमें दिखा सकते हैं अहाँ हाँ अभी इसके हिसाब से तो इतना ही दिखा रहे है अच्छा ठीक है तो अभी बाकी चलते हैं इस पर अभी देखते हैं स्टार्ट मंत वाला कैसे करना है क्योंकि उसके हिसाब के भी data दिखा रहे है अभी इसके data में देखे क्या किया है वहां तक तो सब कुछ सही हुआ है जहाँ पर data में इसी प्रोसीजर से ला रहा है हलो सर नेट का थोड़ा सा problem लग रहा है मुझे इस करन से हलो आपका भी slow आ रहा है सर नेट का problem लग रहा है मुझे थोड़ा सा हलो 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 शनाई नहीं देना संबी मेरा माइक पहां से तेज बता रहा है हलो अरे नेट बंद हो गया हलो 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 वालो हलो कि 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 कर रहा है इसके बाद क्या करना था हमे ही जो डेटा है ना वो डेट को हमने यहां पे लाना था जैसे मैंने आप पाँच दिया आदेट चेंज जोई यहां पे भी डेट चेंज हो गई और यहां पे यह डेटा ही चेंज हो गया पूरा मतलब अगर मैं यहां पे स्टार्ट वाला डालता हूं तो यह इस टेट से लेकर इस डेट तक की डेट दिखाएगा यहां उसके इसाब से यह डेटा दिखा रहा है अब देखिए यह कैसे करना है तो हम कंट्रोल किस से किस को कर रहे है अच्छली जो ऊपर वाला फिगर है जहां आप क्लिक करते हैं और यहां चेंज हो जाता है तो कंट्रोल हम कैसे कर रहे है कौन से फर्मूला से अभी दिखा रहा हूं सर वो भी सब इंडेक्स मैच यह ही चल रहा है इंडेक्स मैच ओप from अच्छा औप सेट यह ही चलेगा ठीक है अब इसमें क्या करना है हमने फिल््ड को पूरी लेनी है हम यहां पे करते हैं इसारा काँप फिल्ड पूरी lे लेता हो परमुला यहां से यहां पर मुझे चाहिए start date का और end date का end date अब इसमों क्या है start date end date मैंने कहान ले रखी है यहां पर start month का जो है और end month का यहां पर 2 combo box है जिसके अंदर same date मैंने डाल रखी है वो कैसे करेंगे इसके लिए इसकी भी हमें पूरी list चाहिए होगी क्या करेंगे यह जो मन्त है इसको उठाके एक जगा list में वो कर लेंगे transpose कर लेंगे ठीक है जी क्योंकि इसी से हम वो भी लेंगे क्या नाम है कंट्रोल में, कॉम्बो बॉक्स में, जब ये इस तरह से डेटा आपका और्गनाईज होता है, मतलब रोज में तभी लेता है, अगर मैं यहाँ से सेलेक्शन देना चाहूं तो नहीं लेगा, तो उसके लिए क्या करूँगा, मैं यहाँ पर भी सेम वही प्रोसीजर बनाना है कि एक डालूं तो यह वाली डेटा जाए, दो डालूं तो वही डेटा जाए, यहाँ जैसे कोई भी नंबर है, यहाँ पर हम इंडेक्स का फॉर्मूला लगा देंगे, यह मैंने पूरा सिलेक्ट कर लिया, और रो नंबर जो है मैं उपर से चूज कर लेता हूँ, इसको डे डेट के फॉर्मैट पर कर लेता हूँ, क्योंकि डेट का ही है, तो यह वैल्यू आ गई, अब मैं जैसे ही यहाँ पर चेंज करता हूँ, यहाँ पर चेंज हो रहा है, इसमें से मुझे वो इंडेक्स पोजिशन उठा के दे दे रहा है, ठीक है जी, अब इसको मैं कनेक्ट क इसा मुझे करना है, तो सबसे पहले स्टार्टिंग डेट को क्या करता हूँ, मैं एक्वल तू करके यही से उठा लेता हूँ, ठीक है जी, अब क्या है कि स्टार्टिंग डेट मेरी इससे कंट्रोल होने लगी, अब दूसरे में मैंने बहुत सिंपल चीज देनी है, एक यह फॉर्मूला मैं लगा सकता हूँ, बस इस फॉर्मूले में मैंने जैसे आगर यहां से मैं चेंज करता हूँ, तो यह एकॉर्डिंग ली चेंज जाएंगे, अब मुझे यह चीज करनी है कि जो एंडेट से बड़ा ना हूँ, वहां ब्लैंक दिखा देवर, तो उसके ल यहां यहां बड़ी है या हो है, तो यह यही फॉर्मूला चला दे, अधरवाइज ब्लैंक कर दे, इसको फिक्स कर देता हूँ, इसको फिक्स कर देता हूँ, अब इसको ले जाता हूँ, ड्राग कर के, जहां तक यह था, वहां तक ले जाए यहां कुछ प्रब्लम है दूसरी चीज द्रैग कर दिसके, यह फॉर्मूलर द्रैग करना था यह द्रैग करके लिए आया, यह वहां तक का डेटा दिखाने लगा हाँ, एक मैंने गलत चीज फिक्स कर दी क्योंकि इडेट तो हमेशा इसके बेस को बदलता रहेगा तो इसको फिक्स नहीं करना चीज़ यहां से अब ले जाता हूँ, यहां तक था अब यह क्या है कि वहां तक दिखा रहा है, जैसे उबर नौ है, वहां तक दिखा रहा है, उसके आगे ब्लेंक दिखा रहा है और blank में e-rate का formula काम नहीं करता है, इसलिए आगे error दिखा रहा है, इसमें क्या कर देंगे, एक if error का formula और देदेगे, जहाँ error से परहेज करना हूँ, वहाँ if error का formula देदी, यह भी हो गया, अब मैं इसको यहां तक ले आए, maximum value तक, अब माली जी, यहां से मैं कुछ value देता हूँ, तो यह मेरी control हो रही है, वैसी की वैसी, ठीक है, अब उपर वाला मन्त तो आगया मेरा, अब मन्त से मुझे data उठाना है, यहां नाम तो same है, तो मुझे ज़्यादा चिंता करने की जुरूद है नहीं, तो मैं क्या करूँगा, इस में से यह चार value उठानी है, जहां मन्त का नाम match कर जाए, तो इधर लगा दूँगा index, पैरे जो है, यहां मुझे इस में से पता लगाना है, कि यह कहाँ पर है, no no no, अच्छा, match, match का पनुशे, match का लगेगा, match में मुझे यह पता लगाना है, कि यह जो value है, वो ही index position अलाके देगा नहीं, यह जो value है, पार्शली तो पर लेता हूँ, वो इस में कहाँ पर है, match type 0, यह जो, तो इस, क्या है, रज़तें दिखा रहा है, यह पहली value नहीं आई, इसको थोड़ा सा, जब मैं इसको ड्रेक्ट करूंगा तो मुझे index position बताने लगा, कि यह value कहाँ पर, अब, उस row की value मैंने उठानी है, तो यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं, offset, उसे मुझे marge की value चाहिए, तो offset का मैंने formula लगाया, और difference, यहां से third बता रहा है, मैंने यह choose कर लिया, इसको मैंने इसलिए choose किया है, क्योंकि zero row और zero column यहाँ लेगा, और index जो क्या करता है, one से start करता है, तो मैंने zero zero यहाँ dead कर दिया, अब यह जब भी बढ़ेगा जन्वरी तो one, परवरी तो two, मार्च तो three, जो की actual होना ही चाहिए, ठीक है सर, तो रिफ्रेंस वो ले लिया, दूसरा, रोज, यहाँ से, तो यहाँ पर मैं first row में काम करूँगा, तो पहली रो का data यहाँ से उठा लेगा, और column का data जो है वो यहाँ से उठाएगा, तो फैंसर्ट सो तीन मार्च में, जिम्स क्रिक का था, तो पहेंसर्ट सो तीन मार्च में यह रहाँ, ठीक है जी, तो असल में यह formula लगाना है मुझे, तो इसके अंदर build कर देता हूँ मैं, match के अंदर, match column के लिए यूज कर रहा हूँ मैं, offset, reference जो रहेगा मेरा वो यह हो गया, fix कर दूँगा यह से, rows, rows, कितनी rows लेनी है, rows मैं यहां manual ले देता हूँ, और नहीं तो एक index का formula और लगा सकता हूँ, कि इस नाम से भी search कर ले गाई, ठीक है जी, अब इस रिलाल मुझे कुछ नहीं चीए, एक ही दे देता हूँ, column में मेरा यह formula होगा, match का, बज़ यह, अब बस मुझे इसको ड्राइग करता है, कहां तक जहां तक formula है, अब इसमें भी error आ रही है, तो इस error का formula देते हैं, वो अपना काम कर लेगा, इस error, अब जब इसको ड्राइग करूँगा, यहाँ पर पहले मैं highest चला जाता हूँ, कितना है, 23, 24, 25, 25 पर error आ रही है, 24 तक last है, अब मेरी सारे column visible है, मैं अपना आराम से data, ड्राइग कर सकता हूँ, कहां तक करना है मुझे, यहां तक ड्राइग कर दिया मैंने, अब क्या changes करने हैं मैंने, इसको यहां नीचे ड्राइग करना हूँ, मुझे एक चीज बस बदल ली है यहां से, index number, यह जो अपना row number होगा, इसको, तो यहां दो कर दूँगा, यहां मैं 3 कर दूँगा, यहां मैं चार कर दिया मैंने, अब देखिए क्या होता है, एक डूपी इंच आप किस चीज का था यहीं, यह सर रो का था, देखिए, offset का formula क्या कर रहा हैं आपे, अगर offset formula है मैं, तो reference पहला यह हो गया, ठीक है जी, अब offset का formula ऐसे work करता है, reference मैंने यह ले लिया, मैंने बोला 0 row और 0 column की value दो, तो 0 row और 0 column मैं क्या देगा, 0 row 0 column यह खोदी है, मैंने बोला 0 row और 1 column की value दो, तो 0 row यह हुई हमारी, 1 column यहां आगया January, ठीक है जी, ठीक है जी, अब वही मैं अच्छे हम पता लगा रहे हैं, हमने January 6 लेकर यहां तक data सिलेक्ट किया, हमने का कौनसा index position पर ऊपर वाला, उसमें बोला 1, तो यह offset ने फिर वो 1 का data दे दिया, अब यह जो manually कर रहे हैं, यह row का data है, अब 1 बोलने का मतलब है यहां से एक नीचे आया, जेम स्क्रिक, जेम स्क्रिक का दे रहा है, ऐसे लूक, स्वाकर, तो यह दूसरे नंबर पर था, तो row का data मैंने यहां से दिया है, यहां पर देखेंगे, तो row ही change किये मैंने, ठीक है, जी row, reference, row यहां manual दे दिया, column match से उठ वाली है, match में क्या कर रहा हूँ, इसको find करा रहा हूँ, उपर वाली heading में कि कहा पर, reference वही रहेगा, dxon and chess, all the time, अब यह सारा का सारा जो data है, मेरा हो गया, automatic, अगर मैं यहां पर पहांच देता हूँ, यह वहां से, इस date के इस आप से ला रहा है, मतलब, अगर यहां पर अगर दो से start हो रहे हैं न, तो यह start date फरवरी है, और फरवरी को यह ढूढ़ रहा है इसके अंदर, और यह बोल रहा है दीपरी position पर row number एक है, तो यह उसकी value उठा के मुझे यहां से यहां दे दे रहा है, ठीक है जी, अब यह पूरा डेटा मेरा dashboard बनाने के लिए तयार है, तो मैं वहां तक जाता हूँ, इसका data को full कर देता हूँ, अब यह पूरा data हो गया, इस पर मुझे क्या लगाना है, अपना chart लगा देना, इंसर्ट करके, नॉर्मल कॉलम चार्ट इंसर्ट कर दिया मैंने, यह सब चाहिए नहीं चाहिए, यह अपनी मर्जी है, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि चार्ट में क्या क्या function कर रहा है, कैसे कैसे कर रहा है, अब आप देखेंगे, यह चार्ट सेम वही function करेगा, यह हम चाह रहे थे, अब आपने region अगर select कर लिया, यहां से दो, तो यह region के बाद update हो रहा है, क्योंकि full data update हो रहा है, एक से लेकर मैंने का 5 तक याने, year में, वैसी work कर रहा है, क्योंकि data change हो रहा है, उसके पास कोई और option है लिए, ठीक है सर्थ, तो यह chart बस खाली खेल है, इसको copy कर लेते हैं, दूसरे पर साब सुत्रा, यहां तो बहुत गंदगी फैला दिये, अब यहां देखते हैं, बस हमें dashboard में assemble करने हैं सारी चीजे, यहां पर कोई भी जैसी आपको चाहिए, वैसी लगा लेजिए, यहां से यह chart पर, cut करके यहां ले आया, इसको मैंने delete, grid line delete कर दी, इस पर मैं कर रहा हूँ format chart area, नो fill कर सकता हूँ या कुछ भी, वाले से लिया gradient जो चाह रहा हूँ यह, इसको मैं थोड़ा सा look अच्छा दे देता हूँ, एक chart मैंने यहां set कर दिया, इसी outline खतम कर दे रहा हूँ, बॉर्डर कर लर नो लाइन, इस चार्ट इस तरह से दिखाएगा, अब क्या करना है हमें filter एड करने हैं, filter के अंदर मैंने बताया था, filter के लिए मैं एक panel एड कर दिता हूँ, इस यहां से, अब मैंने इसमें इस चीज़ बताई थी, कि अगर आपको radio button यूज करने हैं, तो आपको उनको group box के अंदर डालना पड़ेगा, तो separate यूज होँगे, अब group box में एक पर मैं डाल देता हूँ, पहला जो है region का, इसको चाहूँ तो मैं 3D look दे दूँ थोड़ा सा, तो ठीक ठाक लगेगा, यह 3D look में आगया, इसके अंदर मैंने अब radio button पटाफ़ट डालना, यह radio button है, कितना हमारा radio button जो है, region के हमारे 5 option रहेंगे, star, east, north, west, southwest, यह 5 option जो है, मैं यहाँ पर लिख दूँगा, इनको पुड़ा सा, set कर लेंगे, इनको align कर लूँगा, alignment, जब दपर में है कि नहीं है, alignment का हिसाथिता भी नहीं है, ज़िए कोई बात नहीं, वैसे ही manual कर लेते हैं, ठीक है, तोड़ा सब्ड़ा कर लेता हूँ, यहाँ, तो यहाँ मैंने option आये, इनका नाम कर लेंगे, पहले वैले को तो हम direct all देते हैं, ठीक है, जीक है, दूसरे वाले का नाम, जो भी है यहाँ से देखके, क्या है दूसरे वाले का नाम, East, North, South, West करके, तो East, East, North, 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 और वेस्ट, अब मुझे क्या करना है, इनका जो cell link देना है, format control में जाके, cell link मैंने यहाँ पे इससे related यहाँ से दे देना है, कौन सा? रीजन वाला, यह दे दिया, ओके, यहाँ, बास, अब क्या करेंगे हम, जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे ही यहाँ पे अपने filters पे क्लिक करेंगे, यह data filter होने लगे जा, जैसे ही दूसरे को select करेंगे, तो वहाँ दो return करेंगे, ठीक है, दो क्या करेंगा, वो इसमें से जूंड़ेगा दूसरे नमबर पे कौन है, दूसरे नमबर पे आया तो यहाँ पे यह filter एक्टिवेट हो गया, कि east का data ढूंड़ो, यहाँ पे time duration क्या है, उसके हिसाब से यह data, east का ही मिलना है आपको, ठीक है सार, हलो, हलो, आपको बोली बोली, तो यह एक तो आपका यह हो गया, एक filter मैंने यह लगा दिया, इसी तरह से बाट कि आपके दो filter और लगेंगे, दूसरी चीजे मैं आपको यह दिखाता हूँ कि combo box में यह जोनों कैसे फिक्टी जाएंगे, combo box में बहुत ही आसान है, आप जब भी पहले तो radio button जब भी यूज़ करेंगे, अगर आप individual, इनका selling एक साथ चाहते हैं, तो इसको group box के अंदर रखें, तभी यह independent work कर पाएंगे, otherwise क्या होगा, अलब आपको अलग से ऐसा group बनाके, फिर वहाँ आप customer या अगला है, तो इसके अंदर वो डालिए, तो वो अलग से चलेंगे, otherwise दिक्कत करेगा आपको, पस्टमर का आप यहाँ पर डालेंगे जुरूब box है, बाकी मैं दिखाता हूँ कि अपना combo box, एक start month के लिए, एक end month के लिए, यहाँ से चूप करेंगे, इसके अंदर क्या करेंगे, हम format control पर जाएंगे, input range में हमें, यहाँ पर हमने अलग से वो रखा था, यह पूरी list मन्थ की, यह मन्थ की पूरी list जहां तक है, उठा लेंगे, इसर लिंक जो है, start वाले के लिए, यहाँ पर हमने start वाले के लिए, यहाँ से ले रखा है, ठीके जी, ओके, अब क्या होगा, इसमें यह उस से ले लेने लगेगा, एंड वाले के लिए, format control, शेम चीज करेंगे, लिंक डेटा वाहीं से उठेगा, शारा, इंपुट रेंज में, और इंपुट रेंज में, और इंपुट रेंज में, इसका चेंज हो जाएगा, अब है जाएगा, फुल कहता हूं तो फुल यहां से लेका यहां तक यह पूरा उठा लिया ठीक है सर यह चीज़ समझा ही सर हलो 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 नरेज जी हां जी तो यह समझा आया है हां क्लियर होगे है तो चलिए बाकी जो बचा खुचा है इस पर हम फिर बाद में करेंगे ठीक है संदे को स्पेशल एक बार और रिव्यू ले लेंगे अभी आपको मैंने कंट्रोल से अटाइच करना बता दिया अब उसका लॉजिक कैसे फिट करेंगे कि यहां पर पोइंटर से पहले एक नंबर लिया था उसको क्या करना है हमने टोटल सेल लेनी है यानि उपर का सब का सम कर लेना है और उसके बाद फिल्टरड वाली लेनी है यानि कि जो डेटा से आ रही है इस पर एक सम लगा दिया इन दोनों को डिवाइड करके यहां पर परसंटेज निकाल गिया सौ से डिवाइड करके परसंटेज एक से सौ सट ही आएगी तो जैसे ही यहां पर फिल्टर चेंज होगा तो जो हमारा जो चार्ट है वो इस पर बना हुआ है ठीक है सर तो यह चीज वहां इफेक्ट कर देगी मतलब यहां पर अलग अभी 21% है अगर कोई और फिल्टर होता है यहां माली जो 10 आ गया तो यहां अपने आप 8% है तो यह इसका 8% है यहां 8% आ गया ऐसे डैश्बॉर्ड में तुरन चेंज हो गया अब ट्राइ कीजिएगा अब ट्राइ कीजिएगा ठीक है सर ठीक है मैं ट्राइ करता हूं ठीक है ठीक है